महादेव की कृपा से हर रोज नई संगत सत्संग से जुड़ रही है। महादेव को जिसका जीवन सुधारना होता है, वो अपने आप संगत से आके जुड़ जाता है। सत्संग में आने वाले सभी भक्त शुद्ध आत्माएँ ही हैं, पर उनको अलग अलग तरीकों से भगवान की पूजा देखने की आदत है, जैसे कि माता की चौकी वगैरह। जो नए लोग हैं, उन्हें हमारे सत्संग के जो तौर तरीके हैं, उनके बारे में कुछ नहीं पता। तो इसलिए जिस, जो भी नई संगत हमारे साथ जुड़ती है तो उसको जो है ये रिकॉर्डिंग आप ज़रूर भेज दें। सबसे पहले तो सत्संग में आने से पहले आप अपने माइंड में ये बात बिठा लें कि आप किसी सामाजिक गतिविधि में नहीं, एक आध्यात्मिक गतिविधि में आ रहे हैं। सत्संग में प्रवेश से पहले अपना अपना जो मोबाइल फ़ोन है, उसको स्विच ऑफ़ कर दें। साइलेंट नहीं करना है, स्विच ऑफ़ करना है। साइलेंट करने से क्या होता है, कोई आपको पीछे से कॉल कर रहा हो, वो बार बार कॉल करके परेशान होता रहे, ये भी अच्छी बात नहीं है। और आप साइलेंट किए हुए फ़ोन का मुँह देखते रहें, ये भी अच्छी बात नहीं है। सिर्फ़ एक या दो घंटे का सत्संग होता है तो उतनी देर के लिए आप फ़ोन स्विच ऑफ़ कर सकते हैं। सत्संग में यदि आपको प्रसाद में जल भी दिया जाता है तो उसमें भी बहुत पॉजिटिव एनर्जी भर जाती है। आप कोशिश करें कि पानी भी अगर आपको मिल रहा है तो उसकी भी एक बूंद भी आप वेस्ट ना करें और वो भी आप फिनिश करें। और जो भी प्रसाद सत्संग में मिल रहा है उसके लिए ना नहीं बोलना है, ना ही और मांगना है। जिसको जितना जो मिल रहा है वो चुपचाप उसको ग्रहण करेंगे। सत्संग में मिलने वाला प्रसाद आपके लिए किसी दवाई से कम नहीं है। सत्संग में यदि भजन चल रहा हो तो उसके साथ साथ गाना नहीं है, इससे दूसरों का ध्यान भंग होता है। सत्संग के दौरान आप सिर्फ़ आँखें बंद करके भगवान में ध्यान लगाएँ। सत्संग के दौरान आपने बिल्कुल कोई बातें नहीं करनी है। आरती के वक्त कितनी देर आपने थाली घुमानी है, इसका अंदाज़ा कितनी संगत है वो देखकर आपको खुद ही लगा लेना चाहिए। संगत ज़्यादा हो तो दो चार लोग मिलकर एक साथ आरती कर लें, कोई भी अपने परिवार वालों के साथ ही आरती करने की जिद ना करे। पूरी की पूरी संगत एक परिवार ही है। यदि किसी को आरती करने का मौका ना मिले तो दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं है। भगवान को आपकी जो भावनाएँ हैं, आपके भाव सारे दिख रहे हैं। एक बार सत्संग में बैठने के बाद बेवजह ना उठें।
अगर आपके साथ सत्संग में छोटे बच्चे भी आ रहे हैं तो उन्हें भी आप समझा के लाइए कि सत्संग में शांति से बैठना है। सत्संग में कुछ भी लेकर आना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप अपनी इच्छा से फल, मिठाई, फूल कुछ भी लाए हैं तो वो भी आप सीधा लाकर जो भगवान की जहाँ प्रतिमा लगी होगी वहाँ रख देंगे। कुछ लोग सेवा करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि वो खुद लाके जो है संगत को समोसे या फ्रूटी ऐसी कोई चीज़ बांटें। अगर आप कुछ भी लाए हैं तो वो भी आप जो है जहाँ दरबार है उसके पास में रख दें। तो जो भी आपकी होस्ट संगत होंगी जिनके आप आए हैं, वो सत्संग खत्म होने के समय पर उसको खुद ही बांट देंगे। कभी कभी ऐसा हो जाता है जो होस्ट संगत घर में प्रसाद बनाते हैं, वो संगत ज़्यादा आ जाती है और कभी कभी कम हो जाता है।
अगर ऐसा हो जाता है तो दूसरी संगत जो प्रसाद लेकर आई है तो वो अगर आपको मिल जाता है तो वो भी प्रसाद ही है, कोई दुखी होने की बात नहीं है उसमें। घर में जब हम छोटे छोटे सत्संग करते हैं तो हम तीस से पैंतीस लोगों का एक एस्टिमेट लेकर चलते हैं। कभी बाई चांस ज़्यादा हो गई, क्योंकि हमने सबको बोल रखा है कि कहीं भी संगत की सूचना मिलती है तो आप आ सकते हैं। और मान लो आपको कोई भी प्रसाद नहीं मिला, दूसरे को मिला, आपको नहीं मिला तो भी बिल्कुल दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। वैसे माता अन्नपूर्णा की कृपा से कभी प्रसाद कम हुआ नहीं है। होस्ट संगत भी इंसान है नए नए लोग सत्संग करा रहे हैं, इतना एक्सपीरियंस नहीं है। तो कोऑपरेट कीजिएगा, मीन मेक नहीं निकालने हैं।
यदि कोई इमरजेंसी ना हो तो भजन, कथा और आरती समाप्त होने के बाद ही प्रसाद लेके सत्संग से जाएँ। जिस तरह आते हुए माथा टेक कर अपनी जगह पर बैठते हैं, वैसे ही जाते समय भी माथा टेक कर सत्संग से उठना चाहिए। यहाँ आकर किसी भी फॉर्मल शब्दों का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मंदिर की डेकोरेशन अच्छी है या ये ऐसे नहीं वैसे होना चाहिए, प्रसाद अच्छा था या सत्संग अच्छा था या यहाँ आकर अच्छा लगा, ऐसा कुछ भी बोलने की आपको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो जैसा था वो भगवान के लिए था, आपको उसे जज करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या कैसा लगा वो आपके और भगवान के बीच की बात है। जिनके घर सत्संग हो रहा है वो सिर्फ माध्यम है। सत्संग वाले घर पर सत्संग के बाद ना टिके। जो दरबार लगाया गया है वो दुनियावी बातों के लिए नहीं है। सत्संग के बाद सीधा सीधा अपने घर जाएं। सत्संग में आने से पहले कहीं और जाने का प्लान बनाकर ना आए, क्योंकि सत्संग से जो आपको वाइब्स मिलती हैं, जो पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, वो एनर्जी लेकर आपको सीधा अपने घर जाना है। सत्संग को सामाजिक दायरा बढ़ाने या जान पहचान बढ़ाने वाली जगह के रूप में इस्तेमाल नहीं करना है।
आप जिनके घर भी सत्संग के लिए आ रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि उनकी आपसे पहले से कोई जान पहचान हो। आप सत्संग से जुड़े हैं तो आप किसी भी सत्संग में आ सकते हैं, चाहे वहाँ आपको कोई जानता हो या नहीं। सत्संग में कथा सुनने के बाद हो सकता है आपके मन में कुछ सवाल आए। उनके जवाब ढूँढने या पूछने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है। आगे के सत्संग में आपको अपने सारे सवालों के जवाब स्वयं ही मिल जाएँगे।
बाद वाले सत्संग अटेंड करने से पहले पहला वाला सत्संग अटेंड करना सबके लिए ज़रूरी है। पहला सत्संग अटेंड करने के बाद ही दूसरे तीसरे सत्संग आप अटेंड करें। लेकिन अगर आपको सीधा दूसरे या तीसरे सत्संग का इनविटेशन आ गया है तो जिन्होंने आपको इनविटेशन भेजा है, उनसे आप पहले के सत्संग का यूट्यूब लिंक मांग लें और घर पर खुद पहले सत्संग सुने और उसके बाद सत्संग में आए। ऐसा बहुत ही रेयर केस में होगा, नहीं तो कोशिश यही रहेगी कि नई संगत जो है वो हमेशा पहले सत्संग में आए।
जो भी अपने यहाँ सत्संग करा रहा है, वो जो है ये सत्संग के जो नियम हैं, वो पहले से ही फॉरवर्ड कर दें, ताकि सत्संग जो है अच्छे से शांति से निमट सके। और जो भी संगत आ रही है, उन्हें पहले से पता हो कि उनसे किस तरीके के आचरण की अपेक्षा है। आप सभी लोगों को सत्संग से जुड़ने की बधाई। धन्यवाद।